नमस्कार आप देखरेंगे हैं हर्यारो न्यूजर्स प्रस और मैं हूँ आपके साथ दीशा आईये रूप करते हैं जो की बड़ी ख़वर कियों सोनिपत के गाओं ठाना कला मार्ग स्थेत पीर बाबा पर परसाद वित्रित करने गई महीला को एक यूवक निगोली मार दी वारदात को अंजाम देकर हमलावर पैदल ही मोके से भाग गया मामले का पता लगने पर महीला को खरखोदा के उपमंडल नागरी का स्पताल में भरती कराया गया महा से प्राथमिक उपचार के बाद महीला को पीजी आई रोहतक रैफर कर दिया गया पुलिस ने मामले की जान शुरू कर दी है एसीपी खरखोदा जीत सिंग ने जानकारी देते हुए बताया की महीला को गोली मारने की सूचना मिली थी घायल को पीजी आई रोहतक रैफर किया गया है उनके बयान दर्ज कर उनके अनुसार कारवाई की जाएगी गोली मारने वाले यूवक के बारे में इन्पुट मिला है यूवक को जल्द ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा सोनीपत से हमारे समवाद दाता विकास ओहल्याण की रिपोर्ट हम अजन्टीपाई हुए उसके लिए हम लगे होने तर किस तरह को बाइक वगयरा पर आया थे एक गोली मारे गई या दो मारे गई अभी जो यहां के जो लोग बता रहे हैं तरह कि पैदल आया था भाग गया हमारे फेस्बूक पेज को लाइक फॉलो और शेयर करें साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और ताजा खबरों के लिए बैल आइकॉन को दबाना नब भूले